उंचे नीचे रास्तों पे चलती, आती जाती हर सास पे पलती, यादों के कोनों में कहीं दुबक के बैठी, कभी नजर के सामने खुल कर निकलती. एक कहानी ये भी है. कुंदन को आज नीम नहीं आ रही है, अब बस्ती से बहार उसका घर होगा, बिल्डिंग में. आज ही तो लोकल बिल्डर के यहां से फोन आया था, वो लड़की कितनी इज़त देकर सर सर बोल कर बात कर रही थी. बिल्डिंग में रहने वालों की बात ही अलग है, बाहर वाच्मेन 24 घंटा डूटी देता है, गाउं से बाबुजी आकर देखेंगे तो गर्व से छाती चौडी हो जाएगी. तब ही पास लेटा जगमोहन खर्राटे भरने लगा. कुंदन ने उसे जरा असा हिलाया, जगमोहन ने करवट बदली और फिर सो गया. कुंदन ने उस सपने का सिरा फिर वहीं से पकड़ लिया, जहां थोड़ी दिर पहले जगमोहन के खर्राटे आये थे. कुंदन इस शहर में दो साल पहले आया, इलेक्ट्रिशन का काम करता है, गाओं की पौना बीगे जमीन से तो घर चलेगा नहीं, यहां शहर में काम करते हुए, चार पैसे बचा भी लेता है. कल बिल्डर के यहां से ऐसे ही एक मार्केटिंग वाली लड़की का फोन आया, और कुंदन के सपने की नीव टाल गया. अरे सर, हमारी तो बिल्डिंग ही लो इंकम गुरूप, मतलब कम आमदनी वालों के लिए है. बिल्डर के ओफिस का सेल्समेन कुंदन से बोला, इतनी डिमांड है सर, कि घर फटाफट बुक हो रहे हैं हमारे. फर्ष पर टाइल्स, रसोई में गैस का कनेक्शन, बाथरूम में स्टील की फिटिंग्स, थोड़ा शहर से दूर है, लेकिन आजकल तो लोकल ट्रेन, मेट्रो, दूरी तो बस आधे गंटे की है. सेल्समेन कुंदन को घर की फोटो दिखा रहा था. कागस के नक्षे पर कुंदन ने तो मन ही मन इटे लगाना तक शुरू कर दिया था. कैश में लेंगे या लोन सर? सेल्समेन की आवाज सुनकर कुंदन खयालों से बाहर आया. जी, लोन, लोन लेंगे. आज बैंक जाकर बात करना था, पर आपके पास आ गए तो सेल्समेन बोला, अरे सर, हमारा ये प्रोजेक्ट बैंक से अप्रूड है, लोन तो चुटकियों में हो जाएगा. डाउन पेविंट कितना देंगे सर? एक तो बार-बार सर सुन-सुन कर, कुन्दन का सर चक्रा रहा था. फिर भी समल कर बोला, कितना देना होगा? सेल्समेन बोला, वैसे तो धाई लाग से बुकिंग होती है यहाँ, पर आप डेड़ लाग अभी दे सकते हैं, और एक लाग एक महिने में, वो क्या है? रोज इतनी बुकिंग हो रही है, कुल साथ फ्लैट ही बाकी बचे हैं, लेट हो गए तो मौका हाथ से निकल जाएगा, और अगला प्रोजेक्ट आने में, डेड़ लाग, डेड़ लाग कल तक हो जाएगा, कुन्दन जल्दी से बात काटते हुए बोला, कुन्दन बुला, 85,000 हमारे पास है, छुटकी की शादी के लिए जोड़े हैं, बाकी का 35,000 मकान मालिक से ले ले हैं, डेपॉजिट में से, एक बार बैंक का लोन मिल गए तो सब पठा देंगे, इस बीच बिल्डर के आफिस से लड़की का तीन बार फून आ चुका था, सर सर के अलावा कुन्दन कुछ समझ नहीं पाया, पर अगले दिन शाम तक बिल्डर को पैसे दे आया, और सडक किनारे बिल्डिंग वाले होर्डिंग के नीचे खड़े होकर, बाबुजी को भी ख जगमोहन ने पूछा, उदास कुंदन बोला, बोलते हैं हमारा कागज पूरा नहीं है, इंकम बहुत कम है, जगमोहन बोला, अरे तुम बोले नहीं, इंकम ज़्यादा होता तो लून क्यू मांगते, और वो बिल्डर क्या बोला, कुंदन ने बताया, कहता है कागज तो करो ये खरवर के चोचले छोड़ो दो तीन महीने हो गए हैं कुंदन को अब तक पैसे वापस नहीं मिले हैं उसी होल्डिंग के नीचे खड़े होकर बाभु जी को फोन पे समझा रहा है घर इसलिए वापस कर दिये क्योंकि उसमें लिफ्ट नहीं थी और काम वाली जगे से बहुत दूर भी है यकीन दिलाना जारी है उपर होर्डिंग पर लिखा है आपका अपना घर आठ परसेंट पर जमीन से बीस फुट उपर उमीद सिर्फ आठ परसेंट पर बिक रही और जमीन पर जरूरत खरीदने के लाले पड़े हो जिए ज़्ट नहीं कि अज़री भी है झाल झाल